abhishek bachchan और aishwarya rai bachchan के तलाक की खबरों को लेकर खूब चर्चाएं बनी हुई हैं। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि ये दोनों जोड़े जो हैं, जिनकी केमिस्ट्री बड़ी अच्छी है, जिनके बीच एक अजब सा बॉन्ड भी नजर आता है, क्या वो अब कमजोर हो गया है? क्या ये रिश्ता टूट जाएगा? पिछले कई महीनों से दोनों के तलाक की अफवाहें बहुत उड़ रही हैं। अफवाह क्यों उड़ी वो भी हम आपको बताते हैं, क्योंकि हर खबर के दो पहलू होते हैं, बिना आग के धुआं नहीं और ये बेवजह है या नहीं है। हालांकि ये उनका अपना निजी मसला है, उस पर उनकी अपनी राय या सहमति या नासहमति हो सकती है। जुलाई में abhishek bachchan अपने परिवार के साथ अनंत और राधिका की शादी में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे। रेड कारपेट पर अभिषेक का पूरा परिवार आपको नजर आया होगा। हालांकि उस वक्त ऐश्वर्या राय और उनकी बेटी आराध्या जो हैं वो उनके साथ नहीं थे। कयास यहीं से शुरू होने लगे। हालांकि इससे पहले भी कुछ घटनाक्रम हुए हैं जिसमें इस बात की चर्चा होने लगी कि भाई परिवार में रिश्ते ठीक नहीं हैं, वो मजबूती नहीं दिखती है। लेकिन इस घटना के बाद से इसकी चर्चा ज़्यादा होने लगी। अभिषेक के पहुंचने के कुछ समय के बाद ऐश्वर्या राय पहुंचती हैं यहाँ पर रेड कारपेट पर बेटी के साथ, और पेपराजी को पोज भी उन्होंने दिया। अलग-अलग एंट्री लेने के साथ-साथ वो पूरी शादी में एक साथ नजर नहीं आए। इसके बाद ऐश्वर्या राय अपनी बेटी के साथ वेकेशंस पर चली गई, वहां पर भी abhishek bachchan उनके साथ नजर नहीं आते हैं। बताते चले कि abhishek bachchan और ऐश्वर्या राय ने 2007 में शादी की थी। शादी से कपल को एक बेटी आराध्या भी है जो अपने आप में बहुत टैलेंटेड, बहुत खूबसूरत हैं। हाल ही में bollywood यूके मीडिया को एक इंटरव्यू दिया गया था जिसमें abhishek bachchan से तलाक के सवाल पर अपनी शादी की अंगूठी उन्होंने दिखाते हुए उसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मैं अब भी शादीशुदा हूँ भाई। आगे उन्होंने कहा कि मेरे पास आप सबको कहने के लिए कुछ नहीं है। स्वाभाविक है, एक परिवार जिसके जिसे जो सेलिब्रिटी है और लोगों के बीच चर्चाएं होती रहती हैं तो लोग नासमझी में कुछ भी कह देते हैं। आप सभी ने इस मुद्दे को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया है, उनका ये कहना है। मैं समझता हूँ कि आपने ऐसा क्यों किया है, आपको कोई स्टोरी फाइल करनी होगी इसलिए आप लोग ऐसा कह देते हैं। ये ठीक है, हम सेलिब्रिटी हैं, हमें ये सब झेलना पड़ता है, abhishek bachchan कह रहे हैं। आ, साथ होते तो शायद ऐसी बात नहीं होती, साथ साथ दिखते तो ऐसे कयास नहीं होते, और हम सब तो यही चाहते हैं कि ये जोड़ा हमेशा साथ साथ रहे। इस खबर पर क्या है आपकी राय, बताइएगा सर।